नमस्कार, मैं विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। धनतेरस और दीपावली के शुभ अवसर पर मेरी और मेरे परिवार की ओर से आपको और आपके परिवार को धनतेरस और दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धनतेरस और दीपावली के शुभ अवसर पर मैं आपको vastu shastra और अपने अनुभव के कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जिससे आपका कर्ज अगली दिवाली तक उतरने के सारे रास्ते बन जाएंगे और आपका कर्ज लगभग उतर भी जाएगा। यदि मेरे द्वारा बताए गए उपाय आप कर लेते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। जो उपाय मैं आपको बताऊंगा वो उपाय हर आदमी, हर परिवार अपने यहाँ अपने घर में इजी वे में कर सकता है, चाहे वो उसका अपना घर है, फैक्ट्री है, दुकान है, शोरूम है। ये उपाय करने से आपका कर्ज जरूर उतर जाएगा। इसके लिए आपको करना क्या है, जो आपका घर है उसमें आपने अपने घर के दक्षिण के भाग में और दक्षिण पूर्व के भाग में आपके यहाँ पानी से फर्श की धुलाई होती है या पानी का छिड़काव होता है, तो ये काम आपने बिल्कुल बंद करना है। आपने अपने घर के दक्षिण के भाग में और दक्षिण पूर्व के भाग में पानी का कोई भी काम नहीं करना है। आपके यहाँ दक्षिण के भाग से पानी का काम बंद करने से आपके यहाँ पैसे आने के रास्ते बन जाएंगे और जब पैसा आएगा तो आपका कर्ज भी उतरता चला जाएगा। इसके साथ साथ आपको करना क्या है, दीपावली के अवसर पर हर घर में आ, रोशनी के लिए लाइट्स लगाई जाती है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपके अपने घर के दक्षिण और दक्षिण पूर्व के भाग में आपने सबसे ज़्यादा रोशनी करनी है। वैसे तो आपके अपने पूरे घर के अंदर कहीं भी शाम के समय अंधेरा नहीं होना चाहिए और दीपावली के शुभ अवसर पर आपने अपने पूरे घर के अंदर रोशनी पूरी रखनी है। दक्षिण और दक्षिण पूर्व के भाग में आपने सबसे ज़्यादा रोशनी रखनी है। जब आप ये काम करेंगे तो ये काम करने से भी आपके यहाँ कर्ज उतरने के रास्ते बन जाएंगे। जितनी रोशनी दक्षिण में और दक्षिण पूर्व के भाग में होगी उतना ही आपको लाभ मिलेगा। इसके साथ साथ आपने एक काम और करना है, दीपावली के समय हर घर के अंदर दिए जलाए जाते हैं, मोमबत्ती जलाई जाती है और लाइटें लगाई जाती है। दक्षिण के भाग में लाइटें तो आपने ज़्यादा लगानी ही है, इसके साथ साथ आपके यहाँ दक्षिण और दक्षिण पूर्व के भाग में आपने बड़े बड़े दिए लगाने हैं, मोमबत्ती लगानी है। बड़े दिए इसलिए लगानी है क्योंकि उनके अंदर जो तेल डाला जाता है वो ज़्यादा आएगा, दिए आपके ज़्यादा लंबे समय तक चलेंगे।
इसी के साथ साथ आपको एक काम और करना है। जब दक्षिण के भाग में आप दिए ज़्यादा लगाएंगे तो आपका रूम दक्षिण में आता है या किचन आती है या बना हुआ एरिया आपका दक्षिण का भाग आता है, दक्षिण पूर्व का भाग आता है, वहाँ पर जब आप दिए लगाएं, मोमबत्ती लगाएं तो उसमें आपने सावधानी जरूर बरतनी है। इसके साथ साथ यदि आपका दक्षिण का भाग, दक्षिण पूर्व का भाग खुला है, खाली है, तो वहाँ पर भी आपने दिए ज़्यादा लगाने हैं, रोशनी ज़्यादा करनी है। ये करने से आपको अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। जो आपकी अपनी देनदारी है वो अगली दिवाली तक उतर जाएगी। इसके लिए आपको अपने घर के दक्षिण के भाग में, दक्षिण पूर्व के भाग में पानी का काम बिल्कुल कम करना है और दक्षिण और दक्षिण पूर्व के भाग को गर्म रखना है। वहाँ पर दिए जलाने हैं और इसके साथ साथ रोशनी करनी है। आप अपने घर के दक्षिण और दक्षिण पूर्व के भाग में धनतेरस, छोटी दिवाली और बड़ी दिवाली, ये तीन दिन, तीन दिन का मतलब बहत्तर घंटे, बहत्तर घंटे आप यहाँ पर दक्षिण, दक्षिण पूर्व के भाग में दिए जलाते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं और भरपूर रोशनी रखते हैं, तो जो आपकी देनदारी है वो देनदारी अगली दिवाली तक साफ हो जाएगी, उतर जाएगी। मेरे द्वारा बताए गए ये उपाय अपने यहाँ करते हैं। वैसे तो हर आदमी अपने यहाँ ये काम करता ही है, लेकिन दक्षिण और दक्षिण पूर्व के भाग में खास तौर पर ध्यान रखा जाएगा तो मेरे द्वारा बताए गए ये उपाय आपको आपके कर्ज से छुटकारा दिला देंगे। मैं आपको कुछ बातें और बता रहा हूँ। आपके यहाँ आग्नेय में, दक्षिण में, दक्षिण पश्चिम में, पश्चिम में और वायव्य में पानी का अंडरग्राउंड टैंक है या बोरिंग है तो आपको बंद करनी ही पड़ेगी। अगर आपको कर्ज से छुटकारा चाहिए तो दक्षिण के भाग से, आग्नेय के भाग से, नैऋत्य के भाग से, पश्चिम के भाग से और वायव्य के भाग से आपको पानी का टैंक या सबमर्सिबल लगा हुआ है तो उसे तो हटाना ही पड़ेगा। आपके यहाँ उत्तर में, ईशान में और पूर्व में पानी का अंडरग्राउंड टैंक और सबमर्सिबल लगाने की जगह है तो आप यहाँ पर जरूर लगाएं। इसी के साथ साथ यदि आपको लगता है कि आपके यहाँ पानी का अंडरग्राउंड टैंक या सबमर्सिबल लगाने की जगह नहीं है, आपकी यहाँ पर किचन है या बाथरूम है या यहाँ पर आपकी अपनी बालकनी है, तो आपको अपने यहाँ पर फर्श की धुलाई दिन में कम से कम तीन बार जरूर करनी है। आपके यहाँ उत्तर में, ईशान में और पूर्व के भाग में जो भी डंप सामान है, जो फालतू सामान है, आपको लगता है कि ये सामान आप यहाँ से हटा सकते हैं, उस सारे सामान को आप अपने यहाँ पर दक्षिण में, दक्षिण पश्चिम में और पश्चिम के भाग में शिफ्ट कर दें। ऐसा करने से आपके यहाँ कर्ज उतरने के रास्ते भी बन जाएंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका कर्ज कैसे उतर गया। जो उपाय मैंने आपको बताए, सिर्फ ये उपाय आप अपने यहाँ पर करेंगे तो इस दिवाली से लेकर अगली दिवाली तक आपका कर्ज उतर जाएगा। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।